हेलो दोस्तों, proper civil engineering चैनल में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो आज हम लोग जो है वो डिस्कस करने वाले हैं Environmental Engineering के इम्पोर्टेंट टॉपिक्स के दूसरे पार्ट का। पहला पार्ट कुछ ही समय पहले रिलीज़ हुआ है, अगर आपने नहीं देखा तो आप जा कर के उसे देख सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें दूसरे पार्ट में आज हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, पहले पार्ट में हमने वाटर ट्रीटमेंट प्लांट के बारे में सीखा था कि वाटर ट्रीटमेंट कैसे होता है। उसके बाद आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं वाटर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम से। तो सबसे पहले अगर हम बात करें वाटर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, तो तीन प्रकार की होती है, ग्रेविटेशनल, पंपिंग एंड कंबाइंड। तो इन तीनों का मतलब क्या होगा? ग्रेविटेशनल की अगर हम बात करें तो ग्रेविटेशनल डिस्ट्रीब्यूशन में होगा ऐसा कि ये आप टैंक जो देख रहे हैं उसमें से पानी जो है अगर एलिवेटेड जगह पर है तो पानी ग्रेविटी के ज़रिए जो है वो नीचे चला जाएगा, उसके लिए हमें कोई एक्स्ट्रा फोर्स की ज़रूरत नहीं रहेगी। और दूसरी अगर हम बात करें पंपिंग मैन की या फिर पंपिंग सिस्टम की, तो यहाँ पे नीचे आप एक पंप देख रहे हैं, तो नीचे से अगर ऊपर पानी पहुँचाना होगा तो वहाँ पे हमें पंपिंग सिस्टम की ज़रूरत होगी। तो इस तरीके से जो है वो पंपिंग सिस्टम काम करेगी। और कंबाइन सिस्टम, कंबाइन सिस्टम किस तरीके के इलाके में काम होती है, कहीं पे एलिवेशन तो कहीं पे जो डीप आता है, तो कई सारी ऐसे डीप या फिर एलिवेशन आने की वजह से कई बार पंप और कई बार ग्रेविटेशन से पानी चला जाता है, तो वहाँ पे जो है कंबाइन सिस्टम की ज़रूरत रहती है। उसके बाद अगर हम बात करें तो लेआउट ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, तो अगर आप पानी को डिस्ट्रीब्यूट तो कर देंगे पर किस लेआउट में वो डिस्ट्रीब्यूट होगा, तो पहले सिस्टम की अगर हम बात करें तो वो होगा ग्रिड आयरन सिस्टम। ग्रिड मतलब आप नाम पर से समझ सकते हैं कि कोई एक ग्रिड होगा, उसमें जो है कोई एक पाइपलाइन होगी जो मेन, मेन पाइपलाइन होगी, उसकी पेटा पाइपलाइन होगी, उसको बोलते हैं सबलाइन, और उसमें से जो है वो निश्चित इलाके में हम पानी पहुंचाते हैं। दूसरी जो सिस्टम है वो है रिंग सिस्टम। उसमें क्या होगा, इस तरीके की कोई एक रिंग होगी जो कि एक पर्टिकुलर इलाके के आसपास बनी होगी और उसमें से जो है वो कोई एक इलाका पानी लेता होगा। तीसरी अगर हम बात करें तो रेडियल सिस्टम, जो कि ज़्यादातर इस्तेमाल होती है। रेडियल सिस्टम में क्या होगा, कोई एलिवेटेड स्ट्रक्चर रिजर्वोयर होगा, जिस तरीके से यहाँ पर ए है और बी है, तो इन दोनों स्ट्रक्चर में अपने अपने एरिया डिसाइडेड होंगे, उसमें वो पानी डिस्ट्रीब्यूट करेगा। तो ये जो है वो वाटर डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हो गई। उसके बाद अगर हम बात करें तो टाइप्स ऑफ पाइप, तो पाइप के टाइप जो है मेनली दो प्रकार के होते हैं, मेटालिक एंड नॉन मेटालिक। तो सबसे पहले अगर हम बात करें मेटालिक के बारे में, तो मेटालिक पाइप जो है उसमें पहला प्रकार आता है कास्ट आयरन पाइप का। तो इमेज में आप देख सकते हैं ये होते हैं कास्ट आयरन पाइप।
दूसरे होते हैं स्टील पाइप्स, जो कि यहाँ पे आप इमेज में देख सकते हैं। यहाँ पे राउंड, रेक्टेंगुलर और स्क्वायर आपके स्ट्रक्चर के अपीयरेंस को भी बढ़ाता है। इस तरीके के पाइप जो है ज़्यादातर फैब्रिकेशन में यूज़ होते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें रथ आयन के बारे में तो वो जो है वो किस तरीके के हो गए, उसमें भी अगर हम बात करें तो कई सारे शेप हो गए, आई शेप, एल शेप और सी शेप। ये हो गए मेटालिक पाइप। उसके बाद आता है non metallic pipe. Non metallic में सबसे पहले और इम्पोर्टेंट हो गए आरसीसी पाइप। तो आरसीसी पाइप की अगर हम बात करें तो ड्रेनेज के डिस्ट्रीब्यूशन में वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गए, तो उसमें कोरोजन भी नहीं लगेगा क्योंकि वो कंक्रीट है और नॉन मेटालिक है। उसके बाद अगर हम बात करें तो प्लास्टिक पाइप और पीवीसी पाइप जो है वो ज़्यादातर कंस्ट्रक्शन में यूज़ होने वाला पाइप है। उसके भी दो प्रकार है, यूपीवीसी एंड सीपीवीसी। यूपीवीसी मतलब अनप्लास्टिसाइज्ड पॉलीविनाइल क्लोराइड और दूसरा होता है क्लोरिनेटेड पॉलीविनाइल क्लोराइड। जो सीपीवीसी है वो गर्म पानी को ट्रांसफ़र करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। अगर आपके यहाँ पे सोलर हीटर होगा ऊपर तो उसमें से जो पानी गर्म होकर के आता है उसके लिए जो ज़रूरी पाइपलाइन है वो होगी सीपीवीसी। उसके बाद आता है पॉलीथिलीन पाइप और उसके बाद आता है जीआरपी मतलब ग्लास रेनफोर्स्ड पाइप। तो ये कुछ हो गई है नॉन मेटालिक पाइप। उसके बाद आता है types of valve in pipe network. तो यहाँ पे sluice valve, air valve, check valve, drain valve, butterfly valve and ball valve, ये छह तरीके के वाल्व जो है वो वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आता है मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है वेस्ट वाटर। यहाँ तक हमने जो है वाटर ट्रीटमेंट और डिस्ट्रीब्यूशन और बेसिक सी बाबतें सीखी। नेक्स्ट टॉपिक जो है वो वेस्ट वाटर। वेस्ट वाटर की अगर हम बात करें तो कोई भी लिक्विड के फॉर्म में वेस्ट पानी में घुलता है तो उसको हम बोलेंगे वेस्ट वाटर। तो यहाँ पे तीन तरीके के होते हैं वो, domestic, industrial and storm water. उसके बाद अगर हम बात करें, यह काफ़ी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन हो सकती है आपके लिए सुलेज की, waste of bathroom plus kitchen, इसको हम बोलेंगे सुलेज। कई सारे एमसीक्यूएस में भी यह डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा चुका है तो आपको ये याद रखना होगा। उसके बाद आता है फिजिकल पैरामीटर्स ऑफ वाटर। तो यहाँ पे कौन कौन से ऐसे फिजिकल पैरामीटर है जो हमने पहले वाले वीडियो में भी देखे हैं, तो यहाँ पे फिर से देखेंगे कि all physical water quality parameters like total solid, suspended solid, turbidity, colour, temperature and so on. उसके बाद आता है कि सॉलिड्स है वेस्ट वाटर में तो वो किन किन प्रकार के हो सकते हैं। तो यहाँ पे दिखाए गए चार प्रकार के सॉलिड जो है वेस्ट वाटर में हो सकते हैं, suspended, dissolved, colloidal and settleable. Suspended मतलब क्या, जिसकी साइज दो माइक्रोन से ज़्यादा होगी उसको हम बोलेंगे सस्पेंडेड सॉलिड, जो कि पानी में तैरते रहते हैं या फिर कोई भी फ्लूइड हो उसमें वो तैरते रहते हैं। उसके बाद आते हैं डिसोल्व्ड सॉलिड, जो कि नाम पर से पता चलता है कि वो डिसोल्व हो जाएंगे किसी भी फ्लूइड में, उसकी साइज़ जो है वो दो माइक्रोन से छोटी होगी।
उसके बाद आता है कोलोइडल, जिसकी साइज़ जो है टेन माइक्रोन से लेकर के सेवन माइक्रोन तक होगी, और वो उसमें से कुछ ऐसे होते हैं जो कि सेटल हो जाते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो फिर घूमते रहते हैं। उसके बाद आता है सेटलेबल, तो नाम पर से मालूम पड़ता है कि वो सेटल हो जाते हैं फ्लूइड में। तो ये चार तरीके के सॉलिड हो गए वेस्ट वाटर में। उसके बाद आता है काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, मतलब बीओडी। उसको हम क्या बोलेंगे? तो biochemical oxygen demand represents the amount of oxygen consumed by bacteria and other microorganisms while decompose organic matters under aerobic, मतलब ऑक्सीजन इज प्रेजेंट, इसको बोलते हैं हम aerobic situation in condition at the specific temperature. तो इसको हम बोलेंगे बीओडी, मतलब बायोकेमिकल की जो भी प्रोसेस होती है उसमें जो ऑक्सीजन की डिमांड होगी इसको हम बोलेंगे बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। उसका इक्वेशन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बीओडी मतलब क्या? Dissolved oxygen initial minus dissolved oxygen final into dilution factor. इसको इस्तेमाल करके आप किसी भी फ्लूइड की बीओडी निकाल सकते हैं। डिल्यूशन फैक्टर की अगर हम बात करें तो दो तरीके से इसको प्रेजेंट किया जा सकता है, volume of dilute sample upon volume of undilute sample. सरल भाषा में अगर हम बात करें तो dilution factor means volume of the bottle upon volume of the sample. उसके बाद आता है वेरियस टाइप ऑफ बैक्टीरिया। इसके बारे में हम पहले पार्ट में बात कर चुके हैं, तो यहाँ पर के वीडियो को पॉज करके आप डिटेल में देख सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो डिस्पोजल ऑफ सीवेज। तो सीवरेज के डिस्पोजल के बारे में भी कई सारे ऐसे I S codes हैं हमारे पास, जिसको मद्देनज़र रखते हुए हम हमको सीवेज के डिस्पोजल के बारे में सोचना होगा। यहाँ पे हमारे पास बेसिकली दो तरीके हैं, डिल्यूजन और दूसरा है डिस्पोजल ऑन लैंड। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो डिल्यूजन, उसके हिसाब से उसके लिए आपको प्रीफर करना होगा I S one double zero double four one nine eight one. तो इसके हिसाब से अगर हम बात करें तो कोई भी सीवेज हो उसको डिस्पोज करने से पहले आपको ट्रीटमेंट करनी होगी उसकी, डायरेक्टली आप उसको डिस्पोज नहीं कर सकते। तो वो सारी जो ट्रीटमेंट है और उसके बारे में जो क्राइटेरिया दिए गए हैं वो आपको इस कोड में मिल जाएंगे। उसके बाद आता है डिस्पोजल ऑन लैंड। इसमें जो है वो डायरेक्ट किसी भी लैंड जो कि निश्चित जगह होती है किसी भी एरिया की म्यूनिसिपैलिटी के द्वारा, उस पर डायरेक्ट सीवेज को जो है वो छोड़ा जाता है। जिस लैंड पे ये पानी छोड़ा जाता है सीवेज का, वो अगर ज़्यादा दिन तक छोड़ा जाएगा तो वो जो है वो आगे जा कर के ग्राउंड वाटर से मिलने की उसकी पूरी संभावना होगी। और अगर वो पानी ज़्यादा गंदा हुआ तो वो ग्राउंड वाटर को भी बिगाड़ सकता है और पूरे एरिया को पीने लायक पानी के लिए दिक्कत हो सकती है। तो अगर हम बात करें double three zero seven one nine six five के हिसाब से तो इंडस्ट्रियल इन्फ्लुएंस वाले कोई भी सीवेज को इरिगेशन पर्पज़ वाली लैंड पर डायरेक्ट डिस्पोजल के लिए नीचे वाले कंडीशन जो है उसको फुलफिल करना होगा। तो टोटल डिजोल्व इनऑर्गेनिक सॉलिड्स जो है वो इक्कीस सौ मिलीग्राम पर लीटर से ज़्यादा नहीं होने चाहिए और five day B O D at twenty degree centigrade जो है वो 500 मिलीग्राम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मतलब वो सस्पेंडेड सॉलिड की बात कर रहे हैं। और पीएच वैल्यू जो है वो डिसाइड कर दी गई है 5.5 से लेकर 9 तक। Quantity of sulphate and grease should not more than 30 milligram per litre. और उसके बाद आता है quantity of boron should not exist 2 milligram per litre. तो ये पांचों जो है वो एक कंडीशन है और उसके ऊपर से आपकी एग्जामिनेशंस में या फिर डिटेल में क्वेश्चन या फिर एमसीक्यूएस भी आ सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें तो एक इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है सीवेज सिकनेस। सीवेज सिकनेस मतलब क्या? The phenomena of soil getting clogged is known as the sewage sickness. तो ज़्यादातर अगर हम बात करें कोई भी लैंड होगी उसमें सीवेज का पानी छोड़ा जाएगा तो उस, उसके जो लैंड के जो पार्टिकल्स है उसके बीच में जो है वो सीवेज के सॉलिड पार्टिकल घुस जाएंगे, तो उसको हम बोलेंगे क्लोगिंग। तो इस पूरी प्रक्रिया को बोलेंगे सीवेज सिकनेस। उसके बाद आता है प्लम्बिंग की अगर हम बात करें तो प्लम्बिंग में काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं वो है ट्रैप्स। तो ट्रैप्स जो है वो दो तरीके से आप डिसाइड कर सकते हैं। फिर उसके शेप से हिसाब से, उसके शेप से हिसाब से हम लोग तीन प्रकार के ट्रैप्स बोल सकते हैं, P trap, Q trap and S trap. और उसके बाद आता है यूज़ के हिसाब से। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो यहाँ पे इमेज में आप छः तरीके के ट्रैप देख सकते हैं। वो आपके घर हो या फिर इंडस्ट्रियल एरिया उसमें ज़्यादातर इस्तेमाल होते हैं। तो अगर स्पेसिफिक अगर हम बात करें एस ट्रैप के बारे में, उसकी इम्पोर्टेंट और ये किस तरीके से इस्तेमाल होगा, तो आप साइड में ये, ये इमेज देख सकते हैं। ये टॉयलेट की कोई इमेज है जहाँ पे अगर हम बात करें ये एरो जो है वो पानी के डायरेक्शन को दिखा रहा है। तो नीचे जो आप you section देख रहे हैं वहाँ से पानी कभी ख़त्म नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पे जो डिप्रेशन वाला पार्ट है वहाँ पे पानी रहेगा। तो वहाँ पे पानी होने की वजह से जो रिटर्न फाउल गैस है वो वहाँ पे एंटर नहीं करेंगे और आपको जो है वो किसी भी तरीके के फाउल गैसेस की स्मेल आपके टॉयलेट में नहीं आएगी। तो ये एस वाला ट्रैप जो है इस्तेमाल करने की ये बड़ी, बहुत बड़ी खासियत होगी। उसके बाद अगर हम बात करें, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है एयर पोल्यूशन। तो एयर पोल्यूशन मतलब क्या, कोई भी नेचुरल एयर को डिस्टर्ब करके उसमें कोई ऐसे केमिकल का मिल जाना जो कि हमारे लिए सेहत के लिए अच्छा नहीं है, इसको हम बोलेंगे एयर पोल्यूशन। क्लासिफिकेशन की अगर हम बात करें तो प्राइमरी एंड सेकेंडरी जो है वो दो एयर पोल्यूशन है। प्राइमरी में carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen oxide, hydrocarbons and particulate matter. Secondary की अगर हम बात करें तो पेरोक्सी एसिटिलीन नाइट्रेट, उसका फुल फॉर्म भी इंपॉर्टेंट है, आपको कोई भी एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। उसके बाद आता है ओजोन, उसके बाद आता है फोटोकेमिकल स्मोक और एरोसोल एंड मिस्ट। तो इफेक्ट की अगर हम बात करें तो ग्लोबल वार्मिंग हमारे सामने बहुत बड़ी चुनौती है एयर पोल्यूशन की, उसकी वजह से जो है वो टेम्परेचर भी पृथ्वी का धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। उसके बाद ह्यूमन हेल्थ की बात करें तो लंग्स कैंसर, अस्थमा, हेडेक और ऐसी कई सारी बीमारी है जो एयर पोल्यूशन की वजह से पाई जाती है। उसके बाद एसिड रेन, एसिड रेन के मेन कंपोनेंट की अगर हम बात करें तो sulphur dioxide and nitrogen oxide, ये दो ऐसे केमिकल है जो कि एसिड रेन होगी उसमें मेनली पाए जाते हैं। तो एसिड रेन की अगर हम बात करें, अगर हाइड्रोलॉजिकल साइकिल के बारे में अगर आपको पता हो तो मेन कंपोनेंट जो है वो इवापोरेशन होगा। इवापोरेशन में जो वेपर होती है उसके साथ साथ ऐसे केमिकल जो कि धुएं में मिल करके हमारे क्लाउड में फिट हो जाते हैं और जब पहली बरसात होती है तो उसके साथ गिरते हैं, इसको हम बोलेंगे एसिड रेन। तो दोस्तों इस तरीके से हमने Environmental Engineering के काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है वो डिस्कस किए। इनमें कई सारे ऐसे टॉपिक्स मैंने कवर किए हैं जो कि ऑलरेडी कई सारे एग्जामिनेशंस में पूछे जा चुके हैं। तो आप आने वाले समय में काफ़ी इंपॉर्टेंट MCQS सीरीज़ आने वाली है तो उसको भी आप देख सकते हैं। तो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को, सब्सक्राइब करके हमारे फैमिली का हिस्सा बन सकते हैं। तो जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।